देखो, अगर किसी भी इतिहास को समझना है तो उसके लिए सबसे पहले डेट के सिस्टम को समझना होगा। बीसी और एडी का क्या खेल होता है, इसको समझे बिना सच में कोई हिस्ट्री को समझ ही नहीं सकता। देखो, बीसी और एडी समय को दो हिस्सों में बांटते हैं और जिस पॉइंट पर बांटते हैं उसे अंग्रेजों के देवता जीसस क्राइस्ट का जन्म तिथि भी कहते हैं, क्योंकि जिस दिन जीसस क्राइस्ट का जन्म हुआ था उससे ठीक पहले का समय बीसी हो जाता है और उसके ठीक बाद का समय एडी हो जाता है। देखो, बीसी और एडी में फ़र्क बस इतना है कि बीसी जो होता है वो बैकवर्ड काउंट करता है, मतलब कि उल्टा चलता है, जैसा कि इस कैलेंडर में दिख रहा है। और ये पॉइंट है जिसे हम जीरो मान लेते हैं, वो जीसस क्राइस्ट का जन्म तिथि है और उसके बाद से आता है एडी, यानी एनो डोमिनी, यानी अंग्रेजों के देवता जीसस क्राइस्ट का समय। आज का जो ये समय चल रहा है उसे हम 2024 एडी भी बोल सकते हैं। और पहला एडी यानी पहला साल हम लोग उस दिन से मनाते हैं जब जीसस क्राइस्ट का जन्म हुआ था, उस दिन से पहला एडी होता है और उसके साल दर साल एडी एक बढ़ते ही रहता है, यानी हर एक साल इंक्रीज होता है। और आज 2024 चल रहा है और इस पूरे सिस्टम को 1500 साल पहले डायनोसिस एक्सुगिस नाम के इस मोंक ने बनाया था।